दोस्तों आज हम इस वीडियो में advance excel के tips and tricks के बारे में बात करेंगे। अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं या किसी बैंक में जॉब करते हैं या आपका खुद का बिजनेस है तो ये advance excel की tips and tricks आपके जीवन में हमेशा काम आने वाली है। इसमें आप काफ़ी कुछ नया सीखने वाले हैं और सीखने के बाद आप वाह ज़रूर बोलने वाले हैं। तो आइए दोस्तों वीडियो को आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeet ji technical four M. दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा excel से जुड़ी tips and tricks और कुछ नया सीखने को। अगर अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉम्प्लेक्स फॉर्मूले के बारे में, यानी complex formula that means कि एक फॉर्मूले के साथ हम दूसरे फॉर्मूले को कंबाइन करके कैसे अमेजिंग रिजल्ट पा सकते हैं। तो वीडियो को काफ़ी ध्यान से देखिएगा, काफ़ी कुछ नया सीखने वाले हैं आप, ठीक है। अब देखिए यहाँ आप देख रहे हैं सीरियल नंबर दिया है, एम्प्लॉय का नेम दिया गया है, यहाँ प्रोडक्ट नेम दिए गए हैं, उनकी सेल क्वांटिटी दी गई है और किस सिटी में सेल हुआ है उनके नेम दिए गए हैं, ठीक है। अभी हमें जानना है टॉप फाइव प्रोडक्ट की सेल क्वांटिटी, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, फाइव रो को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हमें टॉप फाइव सेल क्वांटिटी निकालनी है। अगर आपको टॉप टेन निकालना है तो आप टेन रो को सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप लिखेंगे इक्वल टू लार्ज, ठीक है, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो फॉर्मूला एक्टिव हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको large formula नहीं आता कैसे यूज करते हैं तो हमने लिंक आई बटन पे दे दिया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है कि लार्ज फॉर्मूले का यूज आप कैसे करेंगे, ठीक है। अब हमसे क्या मांग रहा है, अरे तो अरे हम इस सेल क्वांटिटी को देंगे क्योंकि इसी में से हमें टॉप फाइव वैल्यू को निकालना है। फिर कॉमा लगाएंगे और के की जगह हम क्या देंगे, करली ब्रैकेट में हम देंगे one semicolon two semicolon three semicolon four semicolon five, क्योंकि हमें टॉप फाइव निकालना है। अगर आपको टॉप टेन निकालना है तो आप इसी सीक्वेंस में टॉप टेन तक ले जाएंगे, राइट। उसके बाद आपको करली ब्रैकेट बंद कर देना है। दोस्तों यहाँ आप के की जगह एक काउंट ए फॉर्मूले का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। अब मैं ब्रैकेट को बंद करूंगा और कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मार दूंगा तो आप देखेंगे हमारे पास टॉप फाइव प्रोडक्ट की सेल क्वांटिटी आ चुकी है, ठीक है। अब मान लीजिए हमें इनका नेम जानना है तो हम क्या करेंगे, फिर से हम फाइव रो को सिलेक्ट करेंगे, इक्वल टू यहाँ लिखेंगे इंडेक्स, ठीक है। अरे हम लेंगे इस पूरे को, यहाँ से यहाँ तक पूरा अरे लेंगे। रो नंबर में हम करेंगे match, M A T C H, match formula. Lookup value, तो लुकअप वैल्यू में हम क्या देंगे, जो अभी हमने large formula use किया यहाँ हम लगा देंगे large formula, लार्ज, ठीक है। अरे हम इस पूरे को ले लेंगे यहाँ सेल क्वांटिटी को, ठीक है, कॉमा के की जगह हम क्या करेंगे, करली ब्रैकेट में फिर one semicolon two semicolon three semicolon four semicolon five, curly bracket close, bracket बंद, ठीक है। और अब हम देंगे कॉमा देके लुकअप अरे, लुकअप अरे हम क्या देंगे, इसको देंगे सेल क्वांटिटी वाले को क्योंकि इसी में से हमें निकालना है।
कॉमा एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो, ब्रैकेट बंद, ठीक है, इतना हो गया। अब कॉमा देंगे तो अब हमसे मांग रहा है कॉलम नंबर, तो कॉलम नंबर हम यहाँ थ्री देंगे क्योंकि मेरा तीसरे नंबर कॉलम पे प्रोडक्ट नेम है। आप देखिए वन टू एंड थ्री, और ब्रैकेट बंद करेंगे और कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मार देंगे। तो आप देखिए हमारे पास टॉप फाइव प्रोडक्ट के नेम आ चुके हैं। जैसे आप देखिए ईयरफोन, तो ईयरफोन आप देखेंगे यहाँ नाइन एटी टू। तो दोस्तों ये फॉर्मूला इतना कमाल का है कि इसे आप बहुत से कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप टॉप टेन निकालना है, टॉप फिफ्टीन निकालना है, टॉप एटीन निकालना है, टॉप ट्वेंटी निकालना, कुछ भी निकालना है तो आप इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। दोस्तों आप मल्टीपल फॉर्मूले को कंबाइन करके अमेजिंग रिजल्ट्स पा सकते हैं। इसी तरह दोस्तों अगर आपको सिटी नेम चाहिए तो आप सिटी नेम भी ले सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ वीलुकअप फॉर्मूले का यूज़ क्यों नहीं किया इसे भी आप समझ लीजिए। अभी आप देखिए यहाँ मेरा लुकअप वैल्यू है और इसमें हमारा डी कॉलम पे है, ठीक है। तो वीलुकअप हमेशा वर्क करता है left to right, left to right that means अगर मान लीजिए मुझे सिटी नेम चाहिए था तो मैं यहाँ वीलुकअप फॉर्मूले का यूज़ कर लेता, क्योंकि ये देखिए हमारा लुकअप वैल्यू लेफ्ट है और जो डेटा हम चाहते हैं वो राइट साइड है। लेकिन यहाँ हमें चाहिए प्रोडक्ट नेम, तो आपका प्रोडक्ट जो नेम है आप देखिए हमारा लुकअप वैल्यू यहाँ है और प्रोडक्ट नेम जो है आपका लेफ्ट साइड में हो जा रहा है, यानी अब जो हमारी कंडीशन हो रही है राइट टू लेफ्ट। तो इस सिचुएशन में आप वीलुकअप फॉर्मूला कभी भी यूज़ मत करिएगा, रिजल्ट कभी नहीं आएगा, ठीक है। अगर आप करना चाहते हैं तो करके देखिएगा, रिजल्ट नहीं आएगा। तो आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।